लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकून को प्रेस करें फैजी कहानी उसके पैदा होने के पहले ही शुरू हो गई थी सच्मी अल्ट्रा तो मैं बाप बन रहा हूँ बहुत संदर बच्चा होगा मैं उसका नाम फैजल रखूंगा और उसे फैजी कहकर बुलाओंगा वो मेरी कमाई हुई संपत्ती का बारिस बनेगा इसलिए मैं कह रहा था कि कहानी उसके पैदा होने के बहुत पहले ही शुरू हो गई थी उन नौ महिनों में अब्दुल रजाक ने फरीदा के लिए सब कुछ खरीदा वोन दिनों उसके दिल के बहुत करीद थी और आखिर में वो इंतिदार की गड़ी आ ही गई लड़की हुई है लड़की का नाम फातिमा रखा फिर अब्दुल रजाक और उसकी बीवी लड़के की चाह में दूसरे बच्चे की तयारी करने लगे और आखिर में फरीदा ने दूसरे बच्चे को जन्म दिया लड़की है यह लड़का लड़की हुई है उस लड़की का नाम फाजिया रखा गया उसके बाद अगले साल फरीदा फिर से मेटरनेटी होम पहुँच गई लड़की हुई है या ला उन्होंने उसका नाम फिरोजा रखा वही साल वही जगह वही समय मेरी दूआ कभूल कर लो इस बार मुझे जरूर लड़का ही देना या ला लड़की हुई है इस बार लड़की का नाम फजीह रखा जैसे जैसे अब्दुल्रजाक की फैमली बढ़ती गई उसका बिजनेश भी बढ़ता गया दो साल के बाद फिर से फरीदा गर्वती हुई लेकिन इस बार बच्चा पैदा होने से पहले अब्दुल्रजाक दुबळी चला गया फरीदा का कोई रिश्टदार है क्या फरीदा का कोई रिष्टदार है यहाँ लड़की या लड़का हेलो, लड़का हुआ है मैं तो सोच रहा था मेरा सपना सपना ही रह जाएगा लेकिन मेरा फैजी आ गया लगतार प्रसाव करने की वज़े से फरीदा का स्वास्थ खराब हो गया था और एक दिन वो सब को छोड़ के चली गई अब वो लड़का उस बाप के हवाले था जिसने उसको अभी तक देखा ही नहीं था और साथ में थी चार छोटी बहने बहनेत की था जुआ में और साथ में था जोड़का है कि अच्टी प्यान था जाए जाए जड़का प्यारा थिए जप्यारा साथ में थान आस-खा है का दे प्ली तो प्ली अग्ड़का है ओुँँचचचचचचच लेपी मेटा, फिले, फियो ना, बढ़िया, शाबाज, पिलो, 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 उस दिन पैजी ने पहली बार मीठा जखा था फरिदा की मौत के बाद अब्दूल्र्जाग अपने बच्चो को दुबाई लेकर चला गया फैजी के पास मा तो नहीं थी लेकिन उसे सम्भालने के लिए उसकी चाट बहने थी वो उनके सपनों की दुनिया उस किचन में ही पलने बढ़ने लगा उनकी बेहनों ने बहुत अच्छी तरह कोशिश की कि वो उसे मा का प्यार दे उन्होंने उसके लिए फ़ही खाना बनाया जो उसकी मा बनाया करती थी लेकिन थोड़े ही समय में उसने किचन को सभालना सीख लिया उसने किचन के कामों को मनरंजग बना दिया उसका किचन में खूब मन लगता था लेकिन उसके अबबा को यह सब पसंद नहीं था ओय तुम वहां किचन में क्या कर रहे हो इधर हो या कर पढ़ाई करो और धीरे धीरे फैजी बड़ा हो गया कर दो Сबस्तों कर पूबे हो बना सकत्षा में रहे हो इधर क्या सबस्तिवा गराई भंओे ए 187 gras किचन के में रहें बुम को गखांग लड़कियों की शादी की उमर होने से पहले ही अब्दुल रजाक ने उनके लिए दुबई में लड़का ढून रखा था और आखिर में फैजी इतने बड़े घर में तलहा हो गया पैजी ये है तुम्हारी नई मम्मी कर दो फैजी ये लो इन सब बुकलेट्स को तुम अच्छी तरह से पढ़ लो इसके बाद तुम फैसला करना कि तुम्हें एंबिया कहा करना है मैं सोच रहा हूँ कि तुम्हारे साथ मिलकर कोई नया बिजने शुरू कर दूँ पल्लो इन है फैजी तुमने फैसला कर लिया यूके या यूएस मैंने सारे देख लिया अबबा मामूली से एंबिये के पढ़ाई के लिए यूके यूएस जाने की क्या जूरूत है अगर मैं कुछ अलग काम करता हूँ तो ये आप के बिजनेस के लिए बहुत अच्छा होगा स्विजर्लेंड में अच्छा सा कोर्स है होटल मैनेजमेंट इंस्टिट्यूट में मैं वहाँ जॉइन होना चाहता हूँ आजकल टूरिजम एरिय के हिसाब से चलता है पापा ये टूरिजम और होटल मैनेजमेंट का तुम्हारा ख्याल बुरा नहीं है तुमने अगर ये सब पढ़ा तो क्या हम फाइव स्टार होटल खोल सकते हैं अफकोर्स वक्त के हिसाब से हमें बदलना चाहिए न नहीं तो फिर मतलब क्या हमें थोड़ा अलग तरीकी से सोचना चाहिए हाँ तुमने जो कह बिल्कुल सही है होना ऐसा चाहिए कि लोग अब्दुल रजाक को फॉलो करना शुरू कर दें किसी और को नहीं मुझे तुमारी बात पंजूर तुम जब पढ़ाई करके वापस आ जोगे तो हम अपना फाइव स्टार खोलेंगे खुद का एक जमाने में लोग रसोईये का बेटा कहकर मुझे बुलाया करते था और अब मेरा बेटा उन लोगों को ये दिखाएगा कि अब्दुल रजाक फाइव स्टार होटल का मालिक बन गया है लोगो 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 I want to look at you सब्सक्राइब तो बहुत ही सीरियस है फैजी ने स्विच्जलान में अपना कोर्स खतम किया और फिर लंडन में एक जॉब ढूंड लिया और अब अपनी गर्फरेंड के साथ उसने लंडन में एक घर खरीबने का फैसला लिया है पर इसमें गलत ही क्या है उसे अच्छी लिड़की मिल तो गई है ना कितनी गोरी भी है वो तो है लिकिन अब उसकी डिमान कुछ और है अब वो चाहता है कि ये बात हम अब्बा को बताए कि वो घर वापस नहीं आएगा अब अब को पता चलेगा तो उसे चोड़ेंगी नहीं और अगर हम ये बात अब्बू को नहीं बताएंगे तो वो लोको नहीं चोड़ेगा डरने की जरूरत नहीं है अब ये सोचो कि इस सिचुएशन को हैनल कैसे करना है हमें उसे वापस लाना होगा और वो भी बिना अब्बु को बताए अरे भाई एरपोर्ट से सीधा घर पर आने में फैजी को कोई दिक्कत है क्या अरे नहीं मेरा बेटा कभी मेरे बातों को टालता नहीं है सिर्फ इतना ही नहीं अपने परिवार के साथ मैंने ये सूचा है कि हम लोग ये सूजाएंगे कैसे आप उसकी फिक्र मत कीजिए अच्छे सद्सकार हैं विदेश में पढ़ाई की हुई है और देखने में हैंड सम लगता है मामोटी की तरह सैजी सलाम वालेकुम सलाम ये कौन सा स्टाइल है आप एजी ये कलू माथोडियाल हाजियार इन्हें अपने फिचर के लिए खास इंसान मानो सलाम वालेकुम सलाम है अब्दुल्ला के साथ इस कार में आना ठीक है अबूफ अब्दुल्ला अंकर अब्दुल्ला अंकर ये लोग कौन है ये लोग तुम्हारा रिष्टा लेकर आए है हां हां बैठा बैठा बहुत लोग तुमसे बात करना चाहते हैं है हेलो हाई अच्छा बहनों की कंपनी क्यों दूली राजा हमें बिने बताए तो लह देखने जा रहे हूं तो इन सब के पीछे तुम हो मैंने तुम्हें क्रिस्टिना के बारे में बताया था ना तो फिर बेवजा ये सब क्यों हमें सब कुछ पता है लेकर लड़की से मिलने में कोई पुराई नहीं है ना मुझे सुनो रिष्टे के लिए तुम्हें था मत कर देना हमारे स्टेटिस का खयाल रखना अरे ऐसा कभी नहीं होगा इसी काम के लिए तुम लोग ने मुझे जल्दी बुलाया था क्या अगर मुझे पता होता तो मैं उसे अपने साथ ही ला वो स्पेन गई है चुटिया मनाने के लिए शायद दस दिन में हमारा लंडन का फ्लैट रिडी हो जाएगा और तब तक हम लोग भी वहाँ पर पहुंच जाएंगे क्या वैजी कोई अच्छी दिखने वाली लड़की नहीं दून सकते थे क्या कि देखने में कितनी गंदी कि लगती है में अब अब इस पार पूंधेश पार पूंधेशा स्लाव अलेकुम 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 आजा इस लाम अलेकुम नहीं तो नहीं जी बिल्कुल नहीं शहाना है उसे बहार दो हाँ हाँ चीक है आव बेटा आज आज आव बेटा लेकर आओ जल्दी मीचे यहाँ पे बैठाव यह थाल भी लेगा आप बैठिये ना बैठो आराम से चल्दी करो आप भी बैठिये अच्छा बेठा विदेश की जिंदगी यहां की जिंदगी से ज्यादा आराम दायक है क्या फैजी आराम दायक तो है लेकिन वहां पर इस तरह के स्नैक्स नहीं मिलते हैं वक्त बदल गया है अगर फैजी और शहाना एक दूसरे से चाहें तो बात कर सकते हैं हम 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 बात कर लो जाकर है आई फैजल शहाना मुझे पता नहीं हो लोग ने तुम से क्या कहा और एक्चिली मैं प्रिपेर नहीं हूं हाव स्वीट यह इस क्यूट और रोमांटिक बड़ चाय में शक्कर केतनी चाहिए यह पूछ रही हूं मेरी फैमिली बहुत ही ज्यादा ओटोडॉक्स है लेकिन मैं नहीं हूं जब हमें बात करने के लिए भेजा गया तो आई थाउट दी ऑपोजट तुम्हें पता हैं आमें यहां बैठ कर बाते करने के लिए क्यूं कहा ताकि हमें डिस्टब ना हो यह ऐसी जगे है जहां घर के चारों कोनों से देखा जा सकता है कि सरव अपर देखो वहां पर मेरी दादा दादी और चाचाजी होंगे बाई तरफ देखोगे तो बड़ी बहन उसका पती और उसके बच्चे होंगे तुम्हारे पासनी का इंतिजार कर रहे हैं लेकिन वो लोग हमें सुनने ही सकते तुम्हारे जैसा हैंसम कुर लुकिंग एजुकेटिड अब्रॉड में रहने वाला तुम्हारी तो यॉरॉपियन गॉर्फरिंड भी होगी है ना तुम्हारे पास चॉइस होती तो मैं कभी निकाह ही नहीं करती लेकिन मैंने कहा ना मेरी फामिली बहुत ऑथोडोक्स है और अगर मैंने निकाह किया तो मुझे अपनी बनाबरी का पार्टनर चाहिए एक ऐसा इंसान जो कोई भी डिसेशन लेने से पहले मेरी राए भी सुरे तुम्हारी बेहनों से पता चला कि तुम बिल्कुल वैसे ही हो उन्हें कैसे पता मुझे तुम्हारे बारे में नहीं बताया था ओ नो प्राबलम मैं तुम्हारे बताती हूं आइम ट्वटी वन यर्स ओल्ड मेरी बढ़ाई बैंगलोरू में हुई स्पेशलाइज़ इन इंफिरियर दिसाइनिंग और निकाह होने के बाद भी मैं काम पर जाना चाहती हूं घर पर रहकर मैं बच्चों को नहीं संभालना चाहती हूं तुम फाइव स्टार होटेल बनाने वाले हूं ना इफ यू डों माइंड मैं उसका इंटियर करना है ऐसी एक बात है जो मैं आप बो को नहीं बता सकता है मैंने स्विचर लैंड में शेफ की ट्रेनिंग ली है शेफ का मतलब जो खाना बनाता है सफे टोपी पहन कर वही लंडन में फाइव स्टार जॉइन किया है दी आइवर स्टूंट मुझे सू शेफ की पोजिशन मेली ह है आई विल जोइन इन वीक एक्सक्यूस में हम इसके लिए दूला ढूंड रहे हैं कोई खाना बनाने वाला कुक नहीं अजीब बात है हमने तो पहले ही कहा था कि हमारा लेवाला लग है उनके खांदान के लोग कुक है क्या हो चाचा बेटा अभी जल्दी चलो तुम्हारे अब्बू बहुत गोस्टे में है कि स्विज्जर लेंड मैंने तुम्हें पढ़ाई करने के लिए भिजा था तीन सालों से तुम्हाँ पैसे बरबात कर रहे थे क्यों के? तुम्हारी उम्हें कैसे हुए असा करने की अरं कि अ मैं शेफ की नौकरी कर रहा हूं इसलिए शेफ की नौकरी मैं तुम्हें कभी वो नौकरी नहीं करने दूगा मैं तुम्हें कभी किसी तक्लिफ से घुजरने नहीं दूगा हाजियार की प्रॉपर्टी पर मैं एक फाइल स्टार होटल बनाऊंगा तुम उसे चलाओगे और त पैसा वापस करेगा, वापस दे मेरे पैसे ला, दे अभी दे, समझता क्या है अपने आपको ला, मेरे पैसे वापस करेगा, डोंट बी ड्रमाटिक अबबा, मुझे लंडन में एची जॉब मिली है, जब मुझे सैलरी मिलेगी तो आपका पैसा भेज दूगा, पैसा भेज द देखता हूं इनके अलावा आप तुम्हारे पास और क्या है अगर मेरी अम्मी होती तो आप उससे इस तरह बाते नहीं करते तुम्हारी अम्मी मेरे लिए हर वक्त रुकावड जैसी थी उसने जब तुम्हें जन्म दिया तब मुझे खुशी हुई लेकिन आज मुझे यह प मैं तुम्हें कल तक का समय दे रहा हूँ अगर तुम्हें अपने दादा की तरह शेफ बनना है तो इस घर में अपसे तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है देखो इस मामले को लेकर मैं बहुत सीरियस हूँ तुम्हें जल्दी फैसला लेना होगा फैजी स्थाना है झाल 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 तुम ने अच्छे से सोच तु लिया है ना? हाँ अच्छे से सोचा है मैंने अपनी जिन्दगी चुन लिया है उसे इतनी आसानी से नहीं छोड़ सकता इस दुनिया में अगर कहीं जन्नत है तो बस ये यही है, यही है, यही है स्वाहनला झाल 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 कर सकते हैं बेटा तू मेरे साथ रहने आयो क्या आप एक्चुलि जब तक मेरी बहने मेरा पासपूर्ट और डॉकुमेंट्स लाकर नहीं दे दे दी तब तक दिनों के लिए क्या तुम्हारी बेने तुम्हारे लिए ये करींगी मेरे लिए बस वही है जो कुछ कर सकती है वो सब तो ठीक है पर उन्हें अपने भाई के भालाई के लिए ये सब करना तो बढ़ेगा इसने किताबों से खाना बनाना सिखा है इसे जरा स्वात का तजरुबा लेने दो बेटा ये रख दो तो फैजी तुम्हें समल का रहना होगा तुम्हारे दादा जी बहुत अलग किस्म के इंसान है अबू जैसे बिलकुल नहीं बेटा यहां तक कि तुम्हारे अबू भी करीम चाचा को आज तक नहीं समझ पाए जरा ध्यान रखना थैंक सब तुम चाचा में जा गरे में जा गरे सा जा मागा गमगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग बढ़ा, सुभानाला भाबानि लिजा, भाबानि लिजा से ख़्योक देजुए बगल में अुछा कि ख़्योक दो आप निज्ञोंगे ख़्यों हुचा कि सोछा को पीते ख़्यों। gee очश श श श श श 비슷 श श श श श श अरे उमर हाँ इस बच्चे की सबसे मुलाकात करवा दो सलाम अलेकूं वालेकूं सलाम आप यह यह फैजल है अमेरिका से पढ़ाई करके यहां है अमेरिका नहीं यरोप अरे दोनों एक हैं अमेरिका हो यह यह अरे अपने उस्ताद के पोते हैं मैं पहली बार सुन रहा हूं अरे पागल दुनिया में इसी कई सारी चीजें जो तुझे पता नहीं है उस्ताद कभी अपनी फैमिली के बार में जिक्र नहीं करते हैं लेकिन मैं उल्टा हूं मेरी दो बीबिया और नौ बच्चे हैं पहली बाली से चार बच्चे दूसरी बाली से पांथ और अगला ओन दवे हैं हमारे दुकान में चार बेटर हैं उनमें से एक यह जुडवे हैं एक और है स्माइल यहीं कहीं होगा वह देखो वह रहा अपनी पैचान बताई क्या नहीं तुभी पैचान करवादे में लगता कि यह करीम चाचा को खुदी नहीं पता कि करीम चाचा को सब पता चल चुका है कि यह कौन लोग मुफ्त में खाना खाते हैं मेरा मुह मत खुलवा संजा यह चारो दिन भर कभी भी देखो बस यहीं पड़े रहते हैं बैठे बैठे यह मुफ्त की रूटिया तोड़ते और चले जाते हैं एक दम जंग की तरह चिपक लेकिन इने आज तक किसी ने गाते हुए नहीं देखा कैसी बातें कर रहे हैं उमर चाचा आर जी सी में अगले हफते हमारा शो है आपको बता नहीं है क्या वहां आकर देखिएगा हम कैसे रंग दमाते हैं अरे मुझे चोड़ तो बाई इतने दिन तक जो देखा उसी से त क्या है तुम्हें क्या लगता है अच्छा होता उस बिली को अगर भगातिया होता है वो अगर रुक गईना तु लूकसान पहुचाएगी नुँचाएगी रहुँ आपक्रियू है Cristina, some crazy things have happened here in India I need to talk to you soon You call me on plus 91 904 73 45676 I miss you like crazy Love you lots Kisses, Faizi फैजी भाई, करीम चाचा बुला रहे हैं आपको ओके ओके बाई बीबी ये लो, गाड़ी स्टार्ट करो दादजी मेरे पास लाइसेंस नहीं है तुम उसके चिंदा मत करो गाड़ी का तो रजिस्ट्रसन नमबर भी नहीं है क्या दिक्कत है वो मैंने इसमें पवित्र गरंद रखा था तुम चलाओ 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 चलो अरे चलो ना अब अब आप अब अब आप आप मराधी भी जानते हों सब कुछ जानता हूं मैं तुम्हें भी पंजाबी भारत की भाशाएं आती है करिम भाई को इंग्लिश भारत की भाशाएं क्या अगर तुम्हारे दादा जी यहां से इलेक्शन में खड़े हो गए न यहां कि आटो वाले ही इनको जिता देंगे और क्या यहां जब भी कोई नया आदमी आता है न तो चाचा की बिर्यानी जरूर खा करके जाता है अच्छा बस टेंड या रेलवे श्टेंड पे किसी भी आटो वाले से पूछोगे कि अच्छी बिर्यानी कहां मिलती है तो वो लोग सीधा उस्ताद के होटल में लेकर आ जाते हैं फिर वो जब अपने घर जाते हैं अपने दोस्तों या रिष्टदारों से मिलते हैं तो हमारी बिर् किलाते हैं नौट बैड इनके पास भी मेरे अब्बू की तरह बिजनिस सेंस हैं बेटे करीम चाचा तुम्हारे अब्बू से हर मामले में बढ़े हैं यह बहुत जगा पे घूमें हैं कई सारे काम किये हैं लेकिन इनों ने पैसा कमाना छोड़ दिया जबसे सोशल सर्विस यह मेरा पोता है है यह दोनों बोरी ले जाकर वैन में रख दो हम उठाओ मैं हम क्या हुआ उठाओ उठाओ न इन बोरियों को उठाओ अरे सवाल के पिटा अरा हमसे चलो क्या है इसमें बासमती दिर्यानी बनाने का चावल हल्का लंबा इस्पेशल सुगंद के साथ हल्का लंबा चावल दिदी अब तक कहा थी तुम फैजी तुझसे आखरी बार बात किये हुए भी 24 गंटे भी नहीं हुए है तो मैं बता इन 24 गंटों में क्या क्या हुआ हुआ है अब दुल चाचा ने बताया अच्छा दादा जी कैसे है तुमने उनके बारे में पूछने के लिए फून किया हम लोग कभी भी तेरी ख्वाहिश के खिलाफ नहीं गए है तुन्हें जो भी रास्ता चुटा है तो तुम चाहती हो मैं अब्बा के पास वापस ना जाओं देखो दीदी तुम्हें कैसे सब्सक्राइब लोगी यही तुम हम अबुसे इस बारे में कब तक कर दो ना Paraas in融े पास करोंगा अ कि मेरा पाला दीन यां पर और उन्हें पचास किलोंगी स्टुमें पैसा भल्की यही तो काम कड़े हो ना मजा कर रही हो सीरियस बात करोना हओ और अलो can't believe this stupid phone Christina hello, Christina Christina Good morning Good morning Isn't it bad? Yes! My son No one can feed someone But what we eat We should be happy We should be happy That way We should be happy On the other hand We should be happy With it To help me Good night The drilling To make you understand my mind वाँ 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 क्या बात है यही करने के लिए मैंने तुम्हें स्विर्जर लेंड बेजा था क्या तो समझ में आ गया अगर अपने दादाजे की तरफ बनना चाहोगे तो अराम से लिखना लाखो करोडों का बिजनेश जो करते हैं यहाँ पर नुकसान नहों जाए अब्दुल इस बच्चे को अपना रास्ता खुद चुनने दे बोल गया ऐसे ही तो तू भी आगे बढ़ा था करीम चाचा यह पराठा बिर्यानी वाली छोड़ी चीजों की बात नहीं है करोणों खर्च किये इस फाइव स्टार होटल में और वैसे इस मामले में आप क्यों पढ़ रहे हो चाचा तुम्हें भी बीच में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए क्या बोल रहा है तो अब आब यहां कोई भी मेरे सपनों के खिलाफ नहीं है तो तुम्हारा लक्षे जूठे बरतन साफ करना फाइव स्टार होटल चलाओगे तुम्हारा लक्षे तूट जाएगा क्या यहां मुझे कोई किसी चीज़ के लिए फोर्स नहीं करता आखिर य कि पूरी जगह एक चेक दे कर खरी सकता हूं लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा मेरा दम घुरता है जब मैं यह कदम रखता हूं तो रजाक मंजिल में भी मुझे ऐसा लगता है लगता है दादा जी ने तुम्हें बहुत कुछ सिखाया है लेकिन एक बात याद रखना सिर्फ बोलने से इस दुनिया में कोई कुछ हासिल नहीं कर सकता है और ये उन्होंने अपनी जिन्दगी से प्रूफ किया है तुम भी अपनी जिन्दगी वैसे ही बर्माद कर रहे हो वैसे अगर तुम्हें कभी लगे कि तुम अपना रास्ता बदल सकते हो तुम मेरे पास लौट आना ठीक है तुम मेरे अबाए इसे क्यों है वो इसलिए बिटा क्योंकि उसके वालिद ने ठीक से उसकी परवरिश नहीं की जब वो बच्चा था तब मैं खुद आवा रहा था मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी लेकिन अलग-अलग जगहों से पर मैं वापस आने के बाद वो चीज़ें उसे सिखा नहीं पाया वो बच्चपन से ही मुझसे नाराज रहता था जैसे जैसे वो बढ़ता गया उसका घुसा भी बढ़ता गया वो मुझसे और इस होटल के साथ मेरे उसूलों से भी नफरत करने लगा मैंने उसके साथ जो किया वो गलत था लेकिन मैं नहीं जानता कि मैं उसे सही कैसे करूँ मेरे अबबा वो आपको करने नहीं देंगे अगर किसी खाने की डिश में आलू डाल दे तो उसका जैका बदल जाता है तेरे अबबू भी वैसे ही है जो इस वक्त उसके साथ हैं वो उससे माबबत नहीं करते बलकि उसके पैसुन से करते हैं इसलिए वो उन्हीं की जबान बोलता है इस वक्त वो जो भी कर रहा है मैं उसके लिए अल्लामिया से माफी की बेख मांगता हूँ अभी मैं उसके लिए इतना ही कर सकता हूँ चलिए थैंक्स लंडन से बाउस का एमेल था अगर मैं इस हवते नहीं गया तो वो किसी और को अपॉइंट कर लेंगे वाइड़ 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 दूड़ इस अमच बेटर सीन यह राइड नॉट माइड़ सीन दादा जी आप जाके खाना खा लीजिए मैं यहाँ बैट जाओंगा बेटे क्या तुम बीच बे में नौकरी करोगे वो दिख रहा है फाइस स्टार होटल में मुझे वापस जाना है दादा जी बस मैं पासपोर्ट के टेंशन में हूँ डूब्लिकेट पासपोर्ट बनने के लिए दो मेने तो लगेंगे ऐसा अब्दुल जचा कह रहे थे तब तक तुझे कोई नौकरी करनी होगी ना एक बात जो तेरे अब्बु ने कही वो सही लगी अगर तुझे कुछ नया सीखना है तो यहां से जाना होगा बीच बेमेचा वहाँ बाबु से मिल और उसको यह दे दे दादा जी जॉब के लिए सिर्फ इतना ही काफी नहीं होता है उनके ओफिशल प्रोसीजर भी होता है उसके लिए अरे तूस से पहले मिल तो कैसी हो बेटी तो खाना कैसा है उमर चाचा आप मेरे लिए पढ़ सकते हैं यह मेरा पोता है इसे इसकी पसंद की नौकरी देना करीम चाचा वाओ जाके कोशिश करो मुझे लगता नहीं कि इससे जादा कोई ओफिशियल हो सकता है तक नहीं कारीम चाचा चाचा वे तल शूंट धूट सूटल पहले में वाओ जाड़ द्सक्रूल एसक्तर आपकाचाचा नहीं कोशिव सब्सक्तर पारेम चाचांचा तूटल व्लीजий में तो सद्करिये तो भी द्ट खूलार तक तो यह उसने काओ तो तो पहले में कोई म यह करीम चाचा के पोते हो तुम जी हां फैजल अब्दूलर्जाग मेरा सीवी और सर्टिफिकेट आम ग्रैजुट फ्रॉम्लाइन स्विजर लाइन वेरी गुट बहुत अच्छा क्वालिफिकेशन दिख रहा तुमारा स्विजर लाइन से पड़ाई किये तुम्ले तुम्ल एज अच्छा प्रॉम्लाइन सøर्ट आमदेर करेम जाचा वो मेरी साइकल अगले महीने में ले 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 लिए ठीक है चाचा बस मैंने ऐसी याद दिल है अब इदा ये लोग लड़के वाले आ रहे हैं शादी फिक्स करने के लिए उसके लिए इतना पैसा काफी है ना हाँ अरे फाइव स्टार का सेफ यहां क्यों भूब रहा है कॉम्पीटर और कैलकुलेटर के बिना आपका कैलकुलेशन सीखने आया हूं यहां पर ठीक है दादा जी हाँ ठीक तो है सब कुछ पर मुझे जॉनी के लिए साइकल ले नेसू की बच्ची को स्कूल भेजना है इन वैसे मद्रोय के लिए मनी ओर्डर कर देना वैसे तुम्हारे दादाजी की दूसरी वीबी है और क्या बोलू हर महीने भेजते हो लेकिन बताते नहीं हो कि किसके लिए भेज रहे हो अब तुम्हीं बताओ दाल में कुछ काला है या नहीं मुझे खाने से ज्यादा खिलाने में खुशी होती है समझ गया ना मुझे जौब मिल गई है उस खुशी के लिए है यह प्लीज खाईए दादा जी यह नौकरी मिलने की बचे क्या है क्योंकि तुने पढ़ाई की है क्वालिफाइड है तू और सबसे खास बात तू मेरा प उस शेफ बाबू के साथ कनेक्शन क्या है अच्छा यह बता बीच बे का स्पेशल मलबारी बिर्यानी खाया क्या नो लोग वहां पर फाइव स्टार डिशे से ओर्डर करते हैं यह भी फाइव स्टार आइटम है बेटा जो फॉरिनर वहां पे रहते हैं न वो अकसर समझ गया ना आपको किसे पता है वो बस ऐसे ही तो आप बीच बे की रेसिपी इस्तिमाल करते हैं अरे पागल कहीं का तू इस बात को जरा उल्टा करके समझ नू फे यहां की बिर्यानी वहां पर स्पेशल मलबारी बिर्यानी के नाम से खिलाई जाती है तो शोहरत और प्र एक्स्ट्रा देता है इसलिए अपका नाम सुनकर उसने प्यास से बात की है फैजी तुझे अभी बहुत कुछ सीखना बाकी है यह हमारे साथ अगले दू हफते तक रहेंगे शेफ फिलिप की जो स्पेशालिटी है वो है यूरोपिया डिश और लोकल डिश का कॉमिनेशन जो इनका सिखनेचर है वा तो यू शेफ फिलिप Thank you chef a boys a pleasure to be here in the land of spices I'm going to be experimenting with a combination of local cuisine and European oak cuisine is anyone you're familiar with oak cuisine, yes sir hmmm new recruit he's also a chef yeah good why don't you join us thank you sir well just to get the ideas right can anyone suggest a combination of kerala food with a European dish that could be a part of a fusion menu sir how about an entree of the local kerala parrota with a portion of spanish omelet sure can you show as an example sure good choice and your name is Faisi sorry um Faisi ah Faisi hello Christina it's me Faisi baby how are you Faisi where are you which number is this I'm still stuck in India babe I sent you so many messages already this is my new number so much has happened in such a short while but forget all that guess what's happening now I'm part of a fusion food festival with a chef Philip from Paris and he's great stuff that doesn't sound like you're stuck in India come on Shu I told you until I get my passport in two months I can't travel back this is just a job I've picked till that time well since you're busy setting up your life there I wish you would let me know but baby I've been trying to call you ever since I got here Faisi the deposit is due on our apartment are you sending the money oh geez I didn't think of that it's like two hundred pounds right I don't have that much money now well that means I'll have to let go of it and possibly move on with Marco Marco what are you doing with Marco because my so called boyfriend is busy creating fusion food in India so you roaming with your ex boyfriend you're the one driving me to it no I'm not oh god Faisi you're so conservative next do you want me to wear a burka don't you have any girlfriend you can roam with this stupid Marco you know what I can't handle this pressure this long distance relationship whenever you come back in three months or four let's just pick it up from there okay got to go bye hello Faisi I'm waiting for you I was waiting for you I was waiting for you there's a ticket oh you forgot what tomorrow our show is oh come to a spot at 7 o'clock okay don't forget yes I'll see you there hey hey you rock man awesome thanks hey fabulous Faisi how was the show? it was very good you're right definitely Kustad after hotel you get the best food what are you doing 1 2 3 4 6 chicken rolls 4 4 4 4 4 4 4 4 4 5 5 5 6 6 6 6 5 5 5 6 6 7 6 8 9 9 9 10 10 10 10 11 11 11 11 12 12 12 12 12 12 13 12 14 15 16 16 15 16 16 अच्छा मुझे घर तक कौन रॉप करने आ रहा है अरे माय छोड़ता है वाद आ रहा है अर्ग्याः रहा है यह तो इसको के दूड़ीय और दूड़ीय तो यह लिए अब कि अब अब दूड़ कर दूड़ा क्या तो लांड़न का टॉप शेफ यहां कैसे रह गया है लॉंग स्टोरी है कि इस गये कुष्रेवान से घर पहुंशने तक कोई भी बड़ी स्टोरी पूरी हो सकती है घर वालों से पर्मिशन लेकर यह रॉक स्टार बनी हो वो तो तो मत ही पूछ हो फिर तुम यह मेरे बारे में कुछ मत पूछ हुआ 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 इसके ज़ुआ हुआ हुआ है लूपी सुमाटब क्सार्ण कु्सार्ण सुमाट में फ़र धो क्वाट सब्सक्राइब प्लीज टॉप सर सर लिफ्ट चाहिए सर है सर डूट कम आण अगर मैं अखेली होती तो कब की लिफ्ट मिल जाती मुझे है अफकोर्स लड़कियों के लिए तो सब इसी है हेई आपन आइटिया हुआ हमारी गाड़ी खराब हो गई है हमें लिफ्ट में लेगी है हुआ है ठीक है बैठ जाओ भाईया यह सांड भी हमारी बैगल में बैठेगा क्या अरे नहीं नहीं तु एक कामकर पिछे जाकर बैठ जाओ हुआ हुआ है क्षर करी पारे जाँ सुछ LAए ही यह पिरीपन हुआ whip ए क्रीपन जाओ है यह मुझे चुब रहा है आप समझ गहने हम लग्यों के साथ यह सब होना बहुत कॉमन है मैं यह और पदाश नहीं कर से था हम दस पहुचनहींगाले हैं च्छस वाइब मिनिट्स चुब हाथ मेरा हरे तुमारी माँ पहन नहीं है क्या है कर … कर को … जहाओ झालो तो, जहाओ इखूір कर ज abusive पालतलोर आजिझ, कर जित झाल झालो जब माई जाओ झालो तो झालो, जब शुब बने खुब आए झालो तो झालो जा जा Πाल बन बन शुऑाओ, जा झालो को कै ई? झालो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है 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 अधराएब में और अधरा आगाई वखना है तुम्हारे घर बें मावेहर नहीं है क्या तुम्हारे घर में मावेहर नहीं है क्या सूपर दाइलग डिलिवरी मुझसे ये सब करवाने के बाद भी है सरही हो बहुती कमाल के लड़कियो आज मेरी फ्रीडम का आखरी दिन है कर मेरी इंगेजमेंट है कॉंग्रेट्स थानक्यूअ लड़का को अभी नहीं जाना चाहोगे वो शेफ या कुप तो पका नहीं होगा ओके चलते हैं ओके आप आप शाना तुम्हारा पाफामनस आज बहुत अच्छा था स्टेज वाली या उसके बाद वाली अज़े दोनों अच्छलके की कन दिए स्टेज़ या उसके की कियए स्टेज़ 고양ỏi दोनों टुम्हारा भाली या टुम्हारा लेद candidate क्याके की कर्पाली याओली याओल् सोल्चिय याओल्स याओल्स ㅎㅎ कर दो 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 कर कर दो पक्र और में रख रहोंग है मिल्डब बंह दो सिर्ट मात भूटरर भूप सी जा। श्यपड, वस्ट मैट एलेक्स? वालिमों 20 पी जो किस्टुमर हैं उरको किस्टुमर हैं उरको छभ से मिलना हैं कौन सा दिश? प्रपैस्ट फिश तभाइज एंप्जा फैजी हम? यह स फैजी, तुम्हें हर डिपार्टमेंट से अच्छा experience मिल गया है लेकिन एक important department तुम्हारी ट्रेनिंग में छूट गया है Customers बट no problem, ये हम देख लेंगे Table number 28 के customer ने ये कहा है कि वो इस hotel के ship से मिलना चाहता है ये मौका में तुम्हें देना चाहता हूँ, जा कर उसे मिलो बड़ बिना ये जाने कि उन्होंने क्या डिश ओडर की है हमारे किचन में सबका team work चलता है देखो अगर मैं तुम्हारे डिश का credit ले सकता हूँ तो यू तो तेखो आप आप ये आप आप ये जानना है सर इस प्लीट में क्या है मुझे ये जानना है महरूफ प्लीज यहां कोई सीन क्रियेट मत करो हलो मेनू में सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव डिश है यह सोचकर मैंने ओर्डर किया था अगर यह चीज कच्चा दिया जाता है तो शेफ की जरूरत क्या है सब फ्यूजन फूड के मेनू के हिसाब से यह फ्यूजन फूड नहीं है कन्फ्यूजन है सब प्लीज अंडिस्टाइंड यह टिश ऐसी खाई जाती है ओहो मतलब तुम्हारी कोई गलती नहीं है गलती मेरी है कि मैंने ओर्डर किया जाकि एमडी को बुलाओ मैं उनसे ही बात करूंगा सॉरी सर आपको जोचाहिए ओर्डर कर दीजिए शेफ आपके लिए बना देगा क्या मुझे यह सिखाएगा कि मैं खाना कैसे खाऊंगा नौट अट अल साल प्लीज ओर्डर कर दीजिए मैंने क्या ओर्डर किया था ओइस्टर्स विद किरले स्पाइसेज चाह के पहले वैसा बनाओ जैसा मैंने बोला था यह सर कर दूब लड़के अ पला ऑनाओ कि अ 1996 लोड़र कि बचने विवाके यह सिर्फॉर्स almost मैं तू बट धूआ कि जिए अलिए कि मैं गजाओ değerотив बट क्या है अब़र किसा अबस्ख़ कि अडं़र ता कि आूआ eller उ cents प्रच्ट लोग्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लाद प्रेड़नों कर भीजा, कर भीजा, कर भीजा कर भीजार आज तो काम पर नहीं जाएगा क्या बेटा नहीं आज मैं चुटी पर हूं आप कहीं जा रहे हैं आपको ड्रॉप कर दू मैं करीम चाचा याला फैजल यह मेरा पोता है हेलो हाई आपको लोन की आकरी तारीक पता है करीम चाचा बस कुछी महीने बाकी हैं मुझे पता है कि पूरी रकम इंट्रेस्ट के साथ चुकाने में मुश्कील होगी कुल मिला कर कितना होगा यही कुछ 7,86,043 रुपे हुए थोड़ा और वक्त मिल सकता है क्या इस मामले में मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता है लेकिन मेरी तरफ से आपके लिए एक प्रपोजल है हाँ? इसमें आपको ही प्रॉफिट होगा अगर आप महीने के आखरी में अपनी प्रॉपर्टी बेज देंगे तो लोन के पैसे काट कर 50,000 आपको मिल जाएंगे और देखिए चचा वो प्रॉपर्टी तो आपके हाथों से वैसे भी चली जाएगी अगर लोन के पैसे भर दिये तो दादा जी कौनसी प्रॉपर्टी मेरे पास एक ही प्रॉपर्टी तो है होटेल हाँ मैंने सारा केलकुलेशन इसमें लिख दिया है यह लीजिए हाँ देखो मुझे पता है कि वो बहुत मेहनत कर रहें इंट्रेस्ट भरने के लिए फिर भी यह मुश्किल है देखो वो सिध्धानतवादी आदमी है तुम्हें उनको समझाना होगा अगर तुम चाहोगे तो वो तुम्हारी बात मान जाएंगे इतनी मेहनत करके लोन भरने से आखिर उन्हें क्या मिलेगा करीम चाचा अपने बिजनेस को बिजनेस की तरह नहीं देखते हैं इसलिए यह प्रॉब्लम आई है और यह कभी बदलने वाला भी नहीं है भालाई इसमें है कि करीम चाचा खुद इस परपोजल को स्विकार कर ले देखो फैजल तुम्हारा जीवन भी इस होटल के साहरे आगे नहीं बढ़ सकता समझ रहो न अब अगर तुम्हें मेरा उप्शन पसंद आया तो तुरंट फैसला कर लोग प्रापर्टी नहीं बेचने वाले फैजी फैसला करने के लिए थोड़ा और समय चाहिए फैसला करने के बाद मुझे बता देना बागी मैं अरेंज कर लोगा ओके थैंक्यू सर दादा जी ये कैसा लोन है तीन साल पहले मेरे बास उटें चलाने के लिए पैसे नहीं थे उस वक्त लोन लिया था और पैसे भरने के लिए पंजी नहीं है तो फिर कुछ कह नहीं सकता दादा जी आप ठीक हो ना क्यों तुमने कभी रेकिस्तान में बारिश देखिये बेटे मैंने देखिये मैंने तुम चिष्टे के दरगाह पे जा रहा था वह पहुंचने से पहले इसी तरह से बारिश रही थी तुम्हारी एक इंसान यही सोच रहा था कि जन्नत दूर में ही है इस पूरे शहर में आपकी बिरियानी सबसे अच्छी है तो भी बिजनिस में लॉज हो रहा है ऐसा क्यों दादा जी अ मैं कभी भी क्वालिटी में कॉंप्रोमाईज नहीं करता इसी लिए खर्चा ज्यादा हो जाता है और प्राइज आप बढ़ाते नहीं है यह बात नहीं है बिटा प्राइज बढ़ाए बिना भी मुझे प्रॉफिट मिलता है लेकिन तरसल बात यह है कि मेरे कई खर्चे है उमर चाचा के बेटे की कॉलेज फीज और अभीदा चाची की बेटी की शाधी है ना इसका मतलब है कि यह जो होटल है यह दूसरों के खर्चे चलाने के लिए है बस यह आपके बिजनिस के लिए भी नहीं है आप अक्सर कहते हो ना सब कुछ छोड़ चाड़के कहीं दूर यात्रा पर निकल जाना है जैसे कि आपको हर दरगाह पर जाना है है होटल बन किये बिना आप यह सब कर सकते हैं मुझसे जितना हो सकता है मैं कर रहा हूं बेटा एक नाओ को अकेली ज्यादा दूर तक भला कोई कैसे ले जा सकता है अगर चलाने वाला कोई और भी हो तो हालात बदल सकते हैं होटल के लिए जो आपका कमिट्मेंट है यह किसे और से उम्मीद नहीं कर सकते दादाजी तो आपने जो शुरू किया था उसको खत्म करना ही बहतर हो गया ऐसा मुझे लगता है जो किसमठ में लिखा है वही होगा फैजी और इसे ओने से कोई नहीं रोक सकता हम भी इंतजार करके देखते हैं क्या होता है हमारी किसमठ बनने वाले हम खुद हैं एना दादाजी मेरी लाइफ में क्या होना ही यह डिसाइड़ करने वाला मैं खुद हुँ क्या ये कोई और कर सकता है क्या अगर कर सकता तो तू मेरे साथ नहीं होता अगर तू अपनी मरजी के हिसाब से करता तो आज तू यहां पे नहीं रह रहा होता बलकि लंडन में अपने बिजनस को सेटल कर चुका होता यही किसमत है बेटा कभी कभी लगता है कि लंडन का सपना देखने का कोई मतलब भी नहीं है यह ले यह थोड़ा सा अलग है मैं तुझे मसाले के बारे में बताऊंगा लेकिन उससे कहीं ज्यादा उसका अहसास तेरे दिल में है हर एक सुलेवानी में धोड़ा सा मुहबबत मिलाना महस जरूरी होता है उसे पीने के बार पूरी दुनिया रुट जानी चाहिए करना बार बारे में जरुट दुट जरूरी होता है दादाशी, क्या आप मुझे अपने प्यार की गहानी बता सकते हैं? तु इतनी इत्मिनान से कैसे कह सकता है कि मेरा लव अफेयर था? नहीं मतलब नहीं, जो सुलेमानी चखते हैं, वही कह सकते हैं कि उसके टेस्ट के बारे निती है. बेटे, जब मैं अठारा साल का था, उसी साल मैंने अपने उस्ताद को जोईन किया था. उसके बाद मैं मलवी की बेटी की शादी में बिरियानी बनाने गया था. जिस समय मैं बिरियानी बना रहा था उस वक्त धुए में, मैंने एक चेहरे को देखा, खिड़की के पास, जैसे कोई चड़िया पिंचरे में बंध हो. मेरे दिल में भी हल चलसी होने लगी. मेरी जिन्दगी में पहले जो कुछ भी हुआ था, सब एक चेह पर आकर जैसे थम सा गया था. कौन थी वो? महली की बेटी. मैं उसके शादी के लिए ही बिडियानी बनाने गया था. पिर क्या हुआ? बताएए ना दादा जी. क्या हो सकता था? निकाह के बाद आपके बिडियानी खा कर वो चली गई होगी. तू किसी की महबबत में नहीं पड़ा, क्या? मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं है. प्यार. दादा जी. चाहे कुछ भी हो, लेकिन आपने उसे अपने दिल से नहीं निकाला. सोजा बेटा, बताएए ना. तुझे पता है वो हसीना कौन है, बेटा? तेरी दादी है. अँ और अपने हाले. क्याँ. तुझे लेकिन डिदरिकस्तॉ प्युड़ बिया द्यूँ है चाहेाइ .... हादbayuição पेड़्यों अगल की मतारी काईन हा अवाल फैजी वेटा हम लोग दोस्त बन गए हैं बहुत ही एंसम लग रहा तु हुँ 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 मैरोफ इस इडियोट उसका नीचर बहुत ही बुरा है तो इंसेंसिटिव दूसरों की फिलिंग्स के बाले में बिल्कुल सोचता ही नहीं इसलिए तुम उसके साथ मिली हो पॉफेक्ट पेर मैं नहीं करती करती डॉंट से दाट आखिर मैं तुम उसे से निकाह करने वाली हो ना मैं महरूफ के बाले में नहीं कह रही हूँ तुम्हारे बाले में कह रही हूँ सलिमानी पीने का वक्त हो गया है इतना बुरा नहीं है इतियास अपने आपको दोहरा रहा है वो कैसे किसी और की दुलेन को चोरी करके अपर शरीर करका अपल अुरा झाड़ दोखी a कि बाले रही हूँ अब मातक्त pani आप़ी। बाले मैं क्पिटर व号े प्रेविगा आए जर्श अबर इट और, मिच्टर दूरा की, तूरा, मैं रही एश्ट्च्श्टर शेओ कू और मैं I'll make sure you get it thank you sir it's been great to work with you just one for me if you don't mind yes, why not hey George, how are you? yeah, tell me why? okay, I'll be there okay okay, I'll be there okay, I'll be there okay, I'll be there okay, I'll be there that's strange that's strange that means okay, I'll be there I'll be there I'll be there that's very kind of him, sir okay, I'll be there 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 how dare you give us something like this what is this? the chicken is not fresh this is the kind of chicken you are serving my guests sorry sir, sorry go call the chef sir, right now right now okay, I'll be there okay, I'll be there okay, I'll be there okay, I'll be there sir, fresh chicken is like this look hey, what are you doing? have you got mad? what are you doing? what the hell is he doing? what the hell is he taking away from here? stop उनसे बात करो Food and Drug Administration Office से आये हैं आपके रेस्टोरेंट में हैजिन के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलिए हमें मुझे कुछ समझ भी नहीं आया इस होटल के हैजिन के बारे में हमें किसी ने कम्प्लेंड कि क meant याल आपके बारे मिलिए अरे में प्राइबम में आपके स्फोर्मेशन के बारे में गॉ करी नहीं फिरे चैलकिर्टन, मुझें, आपके साथ सारे केस्टमर्स को बाहर भेजो हम इस रेस्टॉराइब को सील कर रहे हैं लेकिन क्यों सर तुम्हारे किचन में एक बिल्ली मरी हुई पड़ी है साथ दिनों तक लीगल एक्शन चलेगा और उसके बाद होटिल खोलने से पहले इंस्पेक्शन होगा बाकी आप हमारे ओफिस में पूछताच कर सकते हैं उस्ताद होटर जो कोईकोड वीज के करीब है उसमें रेट डाला गया है वज़य ये बताई गई है कि अनहाईजेनिक तरीके से ये होटल चलाया जा रहा था फूट कंट्रोल और ड्रग अडिमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने होटल को सील कर दिया है कोईकोड वीज के साथ उस्ताद होटल है उसे सील कर दिया गया है वज़य ये थी कि अनहाईजेनिक तरीके से होटल चलाया जा रहा था पूट कंट्रोल और ड्रग अडिमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने इसे सील किया है कॉमर्शिलाइजेशन का शिकार हर बार आम आदमी ही होता है इस होटल के खिलाफ कई बार लोगों ने कंप्लेन भी किया ता मगर आज तक कोई आक्शन नहीं लिया गया पर आज पुलिस ने इने रंगे हाथों पकड़के इने बेनकाब कर दिया है आप देख सकते हैं कि जंदा में कितना गुस्सा है विसीवी चैनल से कैमरामेन प्रवीन के साथ मैं टोनी टोनी नहीं नहीं कितना में पुलिस नहीं कितना खड़के ज्या नहीं कि तो कुलिन रिपोर्टिंग करते वाक्त होडल के लोगों ने बीटीबी रिपोर्टर और कैमरामन को मारा उन्हें होस्पोटल होगर्दी किया गया है थोड़ी चोट भी लगी है तुने जो कहा था वो सही था बेटा बंद करने का समय आ गया है नहीं दादा जी अभी उनको सबक सिखाने का समय आ गया है उसकी जरुत नहीं है हमें सावी कुछ भी नहीं कर सकते वो लोग बहुत अमीर हैं बेटा हम उन लोगों से लड़कर जीत नहीं सकते हमारे साथ ये गरीब भी भूक हो मरेंगे उस्ताद आपको ऐसा नहीं करना चाहिए हम सब ने अपना पूरा जीवन इसी दुकान में गुजा रहा है आज कल के आए हुए लोगों से हमें डरनी की जरूरत नहीं है अगर हम सब मिल जाएं तो कुछ न कुछ जरूर करेंगे बेटा फैजी हम सब तुम्हारे साथ हैं हाँ हमें उनसे क्यों डरना चाहिए बताइए इससे किसी को कुछ नुकसान नहीं होगा दादाजी हमें ये होटल किसी भी हालत में फिर से खोलना होगा करेंगे बतादी होगा होगा शहेफ फिलम शहेफ है थैंक आगी पिलम ये थैंक यो आग्यों सुमरक्वस्ण हाँ हाँ दाजी सब कुछ सही हो गया और आप ते जो कहा ता वही सही था किसमत के बारे में शेफ फिलिफ फ्रांस में रेस्टरान खोल रहा है और वो चाता है कि मैं भी उसके साथ चलू एक्सेटिव शेफ के तौर पर मेरी पूरी मेहनत का मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है दादाजी आपको कुछ भी करके मेरे डाड़ी से पास्पोर्ट दिला नहीं होगा अगर वो मुझे मिल गया तो मैं उड़ पाऊंगा आगन फ्लाइ हाई मुझे वापस ऐसा माउका नहीं मिलेगा दादाजी मैं अपने दीदी को फोन करके आता हूँ वन मिनिटा एक मिनिटा माई अटैक था ये निदे रेस्ट फोर सम देज रिलाक्स नाओ उनकी कंदिशन स्टेबल है मुझे कोई और टेंशन नहीं है दादाजी को मुझे रुखने के लिए नहीं कहना चाहिए एमोशनल ब्लाक्मेल करने का सही समय है ये अगर उन्होंने कहा भी तो तुम चाह सकते हो बेटा तो जाने से पहले मेरा एक छोटा सा काम करेगा क्या शूर वो जो मदुराए में मेरा दोस्त रहता है उसको पैसे पहुचाने है और एक चिट्ठी भी ओके एड्रेस उमर के पास है ले ले तुझे आज ही निकलना होगा दादाजी अब हॉस्पिटल में हो तुम मैं किसे जिसे जाना होता है वो चला जाता है प्रुबाओा दोस्त पहुचा में हुचाओाः जादाए चार्शभा प्रुबाओा इसे जादा किसे नथोज़फा in picture आरी में रहता है जाता जाता है ये प्रुबाओा झाल झाल दो, दो कज़रेंद के बाद करेंद देड दिष्टानी है करेम चाचा फ्रम कैली कटने भीजा है और कैसे है करेम चाचा यह फाइन हाँ एक्चुली वह हॉस्पिटल में है हम यहाँ अब हाइट अब डिस फाइन नौ उन्हें मुझे ख़त दिया है आपके लिए मेरे प्यारे नारायन प्रिश्णन इस ख़त के साथ तुझे जो मिलेगा वो मेरा पोता है मैंने उसे सिखाया है कि खानक कैसे बनाया जाता है लेकिन तुम्हें यह सिखाना है कि हम खानक किसके लिए बनाते हैं खालब आपके खालब है प्रश्ण फालब आपके शॉन मेरे भी तुब है तुब है लादिते हुआ तुब है लेटा अरे तुम रो क्यों रहे हो अरे वो उन्हें देदो तुम खाओ अच्छा बच्चा है खाओ खाओ आराम से खाओ पसंद आया ना तु उस्ताद उच्छों में काम करता है क्या नो एम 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 शेफ एक्चुली बहुर जल्द में फ्रांस जाने वाला हूं वाभी जॉप मिला है मुझे इन मासले अग्जेक्टिव शेफ एक्जेक्टिव शेफ मैं भी शेफ था ताज में काई साल पहले oh I work there for 12 years okay you see that old man he changed my life उस समय में ताज में काम करता था उस दिन पहली बार मैंने इस आदमी को देखा वो भूग सहन ही पा रहा था इसलिए he was eating his own human waste उस दिन मैंने सोचा what is the purpose of my life I am working in a star hotel feeding all my guests और वहां मेरे गाउ में लोगों को एक वक्ट का खाना भी नसीब नहीं होता है I took a decision मैंने अपनी जाँ छोगी और ये सब करना शुन कर दिया मैंने जाँ मैंने जाँ मैंने जाँ मैंने जाँ मैंने अगर एक काप पेट भर गया तो कहेंगे कि बहुत हो गया मैंने मैंने जाँ मैंने जाँ चलो फिल दो इन दॉट जाँ सब लोग आज दो पैर हमें नेरी मेंट के हैलन केलर इसकूल जाना है सब लोग 8 बजे तक रेडियो ठीक है ओ भाई समझ गहें ना तो एक काम कर आज तू खाना गोग कर ओके अमें शूर क्या बनाओं मैं और क्या बनाओं गें बिर्यानी करीम चाचा वाली बिर्यानी कर दो टके आजूर झाज तू मैंधने कर दो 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 झाल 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 फैजी बहुत अच्छी बनिये लगता है आज मैं भी चिक करके देखता हूँ फैजी पता है ये तुम्हारी बनाई वेस्ट बिर्यानी है बहुत इस्वादिश्ट है झाल कर दो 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 कि यह लोग साइन लाइंग्विज में आपको थैंक्स बोल रहे हैं सर। बेटा, कोई किसी को भी खाना दे सकता है। लेकिन हमें उसको दिन से संदुष्ट करना चाहिए। कर दो कर दो से वपको दिन लाइंग्ध्विट कर 점ाती है। करते हैं उस्ताद होटल बंद हो गया बिटा दादा जी करें चाचा चले गया उनके पास खोने के लिए क्या था वो तो कंदे पर एक पट्री लेकर इधर उधर घूम लेंगे उन्हें इसकी यादत है लेकिन अब हम क्या करें जी करें आदाद है येले और आखिर में उस्ताद होटल ऐसा बन गया जैसा आप देख रहे हो इतना काफी है ना कहानी बताकर मैं ठख गया हूँ ठैंक यू मर्चाचा बाटकर के अच्छा लगा तो अभी आपको उमर्चाचा ने उस्ताद होटल के 60 साल की इतिहास के बारे में बताया ये किवल इतिहास ही नहीं बल्कि एक कहानी भी है और आज की शाम को और भी हसीन बनाने के लिए हमारे साथ मौजूद है सूफी डांस करने वाली एक टीम जिसके साथ है गजल जिसे यहां के लोग बहुत इंजुआई कर रहे हैं गयासे मैं आपको पता दू यहां की बिर्यानी की खुश्बु पूरे शहर में बहुत मशूर है जब बिर्यानी के बटन गठककर निकलता है तो उसकी खुश्बु पूरे शहर में फैल जाती है और इसे इतना स्वादिष्ट बनाने वाले सिर्फ और सिर्फ करीम चाचा ही है और अभी आपके सामने जो बैठे हैं वो बहुती खास इंसान है इस होटल के पास जो प्रेजिन्ट को जोडने वाले एक खास लिंग उस्ताज जी के बेटे और फैजी के पिता जनाब अब्दुल रजाक सर आपके उस्ताज होटल को लेके कौन-कौन से यादगार पल हैं यादगार पल कमतो ये होटल मेरे अब्बू के लिए सब कुछ था दरसल मैं यही पर बढ़ा हुआ हूँ जब मैं छोटा था तो यहाँ आएवे लोगों को मैं बिर्यानी करेशा करता था फैजी से उन्होंने पहले यही करवाया उनका सवभाव ही ऐसा था अब इस उस्ताज होटल का निया ब्रांस दुबई में भी शुरू किया है और वो उसकी बेहने चलाती है और उपर वाले की मर्जी से बहुत अच्छी तरसे सब कुछ चल रहा है वहाँ पर सब उसकी मेहनत की वज़े से अब आईए मिलते हैं इस होटल की तीसरी पीड़ी से फैजी मतलब उस्ताज के बेटे के बेटे ये वही है क्या जिनके बारे में चाटा ने कहानी सुनाई थी हाँ वही शाहना उस्ताज भूटल की बिरियानी इसलिए बहुत टेस्टी है क्योंकि उसमें खास चीज मिलाई जाती है और वो है महबबत आप आज भी पहले जैसी बिरियानी कैसे बना लेते हैं क्योंकि बारे में चाहने है